हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सबका nikunj boutique में। आज बना रही हैं पैंट की मोहरी का डिज़ाइन। उसके लिए मैंने लिया है ये पेपर पेस्टिंग जो कि डेढ़ इंची है। डेढ़ से दो इंची आप इस तरह से ले सकती हैं। और इसको मैंने दोनों मोहरी के लिए ले लिया है। आप अपनी जैसे आपकी पैंट है, लगभग मैंने पैंट तैयार कर ली है, सिर्फ मोहरी बची है और जितनी मोहरी है वहाँ तक मैं इसको रख रही हूँ। एक्स्ट्रा जो है उसको हटा देंगे और आप चेक कर लीजिए जितना आपकी मोहरी है उतना ही आप ले लें। जैसे आपने थर्टी फोर तैयार करना है तो thirty four and half inch की आप लेंथ ले लें पैंट की। तो मैंने सिर्फ आधा इंच इसमें एक्स्ट्रा रखा है। और ये इस तरह से एक राउंड शेप का कोई भी ढक्कन ले लें जो कि डेढ़ इंच हो, क्योंकि हमारा जो पेपर है वो भी करीब डेढ़ इंच है। तो इस तरह से एक इंच करीब दोनों तरफ से छोड़ रही हूँ। पहले चेक कर लेते हैं एग्जैक्ट डेढ़ इंच पे इस तरह से एक एक इंच छोड़ने पे आ रहा है तो ठीक है, अदरवाइज़ हम इसको आगे पीछे भी कर सक कर लेंगे। तो इस तरह हमने इसको रखना है, हाफ शेप इसकी इस तरह से मिला लेनी है। इसके बाद फिर जहाँ ये ख़त्म हो रहा है निशान वहीं पे हमने फिर से इसको रखना है राउंड शेप में। इसी तरीके से हमने पूरी जो बुकरम है उसके ऊपर इसी तरह निशान लगा लेने हैं। ये वाला डिज़ाइन आप पैंट की मोहरी पे, प्लाज़ो या सूट की मोहरी पे भी बना सकते हैं या सूट के घेरे पे भी ये इस तरह का डिज़ाइन बना सकते हैं, जो कि बहुत ही खूबसूरत cutwork डिज़ाइन है। इस तरह निशान लगने के बाद कैंची से हम काट लेंगे इसको। काटने के टाइम में हमने कोने बिल्कुल एकदम शार्प बनाने हैं ताकि जो डिज़ाइन बने वो भी अच्छा निकले। बनने के बाद जो है उसके भी शार्प कोने बन के तैयार हों। तो इस तरह से दोनों पेपर को हम दोनों मोहरी के लिए कट कर लेंगे पेस्टिंग को। और आपको पैंट की कटिंग और stitching देखना है तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है कटिंग और stitching की वीडियो डाल दूँगी। आप कैसे पैंट में chain लगा सकते हैं, पॉकेट लगा सकते हैं, बहुत सारी वीडियो का लिंक मैं डाल दूँगी, तो वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। इसी तरीके से कट करने के बाद मैंने ये लाइनिंग वाला कपड़ा है उसके साथ पेस्ट कर लिया है आयरन की हेल्प से। तो चलिए अब इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। जितना आपने तैयार चाहिए वहाँ पे मार्क लगा लें इस तरह, जितनी आपने टोटल लेंथ चाहिए उतना। तो इस तरह करीब आधा से एक इंच जो है एक्स्ट्रा जितना भी छोड़ें आप उतने पे इस तरह इसको पट्टी को रखेंगे और यहाँ पे हम इसको स्टिच कर देंगे। बिल्कुल किनारे किनारे से सिलाई लगानी है, पेस्टिंग के ऊपर सिलाई नहीं आनी चाहिए। और कोनों पे इस तरह से नीडल को कोने पे आपने अंदर रखना है और फिर जो है मशीन के प्रेशर फुट को हटा के ऊपर करके इसको टर्न करना है। इससे क्या रहेगा, जो कोने हैं वो बहुत ही सही तरीके से निकलेंगे। तो जब भी आप कोने पे आएँ तो नीडल को अंदर रखें और फिर इसको मशीन को जो है प्रेशर फुट को ऊपर उठा के और टर्न करें।
इसी तरीके से हमने दोनों पैर की मोहरी तैयार कर लेनी है। जब कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद हम इसको अलग कर लेंगे। और ये देखिए नीचे की तरफ से इस तरह से जहाँ जहाँ पे हमारे कर्व हैं और कोने हैं वहाँ पे हमने कट लगा लेने हैं अच्छे से। के बाद हमने इसको टर्न करना है। तो इस तरह धीरे धीरे हमने जो हमारे कर्व हैं उनको निकाल लेना है। बहुत ही अच्छे से और खूबसूरती के साथ जो है हमारे बन के तैयार हुए हैं। इसके ऊपर आप हल्की हल्की आयरन कर लें ताकि जो डिज़ाइन है वो अच्छे से निकल के आ जाए और अच्छा दिखे। इसके बाद हमने इसको उल्टा करना है। दोनों मोहरी को तैयार करने के बाद ये देखिए इस तरह से कुछ रेडी होगी ये। फिर हमने जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए इस तरह से स्टिच लगा लेना है। आप चाहें तो हाथ से इस पर तुरपाई कर सकते हैं, अदरवाइज आप इस तरह मशीन से इसको सिल के अटैच कर देंगे। दोनों पैर की मोहरी पे इस तरह से एक एक सिलाई लगाएंगे और फिर हमने मोहरी को बंद कर लेना है। जितना आपने मोहरी तैयार करनी है उतना आप निशान लगाएं और इस तरह फोल्ड करके इसको स्टिच कर देंगे। बहुत ही सुंदर हमारी पैंट बनके तैयार हुई है। इस पे खुले वाले घेर सर्कुलर पे और इस तरह या आप मीडियम साइज़ के पैंट पे भी आप बना सकते हैं, मोहरी जिसकी मीडियम रहती है। तो इस तरह हमारा डिज़ाइन जो है बनके तैयार है। तो चलिए इसको दिखाते हैं कैसे। तो इस तरह से हम मैंने इंटरलॉक करके इसको तैयार कर लिया है। तो सीधी करके दिखाती हूँ पैंट की मोहरी बनने के बाद ये कुछ इस तरह से तैयार। बहुत ही खूबसूरत हमारी पैंट की मोहरी तैयार हुई है। सो फ्रेंड्स, आपको वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं कमेंट करके, शेयर व लाइक कर दें और इसी तरह से आप जो है वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं फिर किसी और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय बाय।